दोस्तों, आज मैं यहाँ पर अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ Samsung Galaxy A52s 5G smartphone की। यहाँ पर आपको 5G का 12 बैंड सपोर्ट मिलता है और इस Phone में 5G कैसे काम करेगा वो मैं आपको इस Phone में दिखाऊंगा। और साथ ही फ्रेंड, अभी 5G जो कि है हमारे यहाँ पर अभी आया नहीं, जब आएगा तो सपोर्ट कैसे करेगा वो मैं आपको बताने वाला हूँ। साथ ही फ्रेंड, अगर आप यहाँ पर वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी के शौकीन हैं तो ये Phone आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। साथ ही फ्रेंड, अगर हम इसके price की बात करें तो इस वीडियो में हम बात करेंगे और साथ ही यहाँ पर हम बात करेंगे कि ये Phone किन किन वेरिएंट्स में आता है, इसके कलर्स क्या है और फुल specification की बात करेंगे। यहाँ पर जो Camera रिव्यू है वो भी मैं यहाँ पर आपको देने वाला हूँ और इसका एक स्पेशल Camera रिव्यू का वीडियोज़ मैं अगले लेके आऊँगा। अभी के लिए यहाँ पर सिर्फ मोबाइल का रिव्यू है। और फ्रेंड, अगर आप इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो देखना पसंद करते हैं तो हमारे वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन को ऑन करना ना भूलें। और साथ ही फ्रेंड, यहाँ पर मेरा एक दूसरा चैनल है जिसका नाम है TechSkyCom. अगर वहाँ पर आपको कंप्यूटर से रिलेटेड किसी भी वीडियोज़ की जरूरत पड़ती है तो मैं वहाँ पर एक नया चैनल लेके आया हूँ, तो उसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। वहाँ पर आपको कंप्यूटर से रिलेटेड सारे वीडियोज़ मिलेंगे। यहाँ पर प्रॉब्लम सोल्यूशन एवं यहाँ पर आप कैसे बिल्ड कर सकते हैं अपने कंप्यूटर वगैरह को, तो यहाँ पर इस तरह के वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिलने वाले हैं। तो एक बार विजिट जरूर करिएगा। तो चलिए फ्रेंड, यहाँ पर जल्दी से हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं।
तो चलिए फ्रेंड, यहाँ पर जल्दी से हम बॉक्स को खोल लेते हैं और इसमें से जल्दी से हम देखते हैं। यहाँ पर मिल जाता है हमें एक स्मार्टफोन जो कि यहाँ पर ऑसम ब्लैक कलर में आता है। तो काफ़ी देखने में यूनिक सा लग रहा है और काफ़ी अच्छा लुक देखने में लग रहा है इसका। और चलिए फ्रेंड, जल्दी से हम बात कर लेते हैं इसमें क्या बॉक्स में हमें मिल जाता है। तो बॉक्स में हमें मिल जाता है यहाँ पर चार्जर और डाटा केबल, जो कि डाटा केबल है यहाँ पर type A to type C cable. और यहाँ पर हमें जो चार्जर मिल जाता है एडाप्टर चार्जर, ये 15 वाट का आता है यहाँ पर, जो कि 45 एम एच की बैटरी है। तो इसके लिए यहाँ पर ये 25 वाट का होना चाहिए था, जो कि यहाँ पर 15 वाट का है और ये मोबाइल 25 वाट तक आपको सपोर्ट करता है। और यहाँ पर हमें इजेक्शन पिन मिल जाती है जो कि सिम ट्रे निकालने के काम आती है। और साथ ही फ्रेंड, हम बात करें इसके लुक की, काफ़ी देखने में स्लिम है और काफ़ी लाइट वेट है। यहाँ पर 189 ग्राम का आता है ये और पीछे से पॉलीकार्बोनेट का यहाँ पर बैक कवर मिल जाता है, जो कि यहाँ पर अच्छे सेटअप के साथ आता है, Camera का दिखता है। तो चलिए फ्रेंड, हम जल्दी से हम इसके साइड बटन्स की बात कर लेते हैं। यहाँ पर हमें एक मिल जाता है पावर लॉक अनलॉक का बटन, ऊपर की तरफ वॉल्यूम रॉकर्स मिल जाता है जहाँ पर हम वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमें मिल जाता है सेकेंडरी माइक्रोफोन स्पीकर और यहाँ पर सिम ट्रे, जिसमें हम दो सिम लगा सकते हैं अपनी और एक माइक्रो एसडी कार्ड लगा सकते हैं जो वन टी बी तक सपोर्ट करता है। और नीचे की बात करें तो यहाँ पर मिल जाता है 3.5 का स्टेरियो हेडफोन जैक और प्राइमरी माइक्रो स्पीकर और चार्जर करने के लिए सी टाइप पोर्ट और यहाँ पर डुअल स्पीकर स्टेरियो साउंड के साथ आता है, जो कि यहाँ पर डॉल्बी एटमॉस साउंड को सपोर्ट करता है। साथ ही फ्रेंड, यहाँ पर डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पर जो फ्रेंड जो डिस्प्ले मिल जाती है यहाँ पर आपको 6.5 की फुल एच डी डिस्प्ले मिलती है जो 120 ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आती है, जो कि यहाँ पर जो डिस्प्ले है वो Super AMOLED जो कि 16 एम कलर के साथ मिलती है। और यहाँ पर जो स्क्रीन प्रोटेक्शन मिल जाता है आपको गोरिल्ला ग्लास फाइव का मिल जाता है। और यहाँ पर मैं ब्राइटनेस की बात करूँ तो यहाँ पर 800 निट्स की आपको ब्राइटनेस मिल जाती है, जो कि काफ़ी चमक के साथ आती है, दिन में आपको देखने में दिक्कत नहीं होती है। साथ ही I P sixty seven water proof की रेटिंग मिल जाती है।
साथ ही फ्रेंड यहाँ पर एक चीज़ आपको मैं और बता दूँ, यहाँ पर आपको इस Phone के साथ कोई भी ट्रांसपेरेंट बैक कवर नहीं मिलता है और ना ही कोई स्क्रीन प्रोटेक्शन मिलता है। तो यहाँ पर ये चीज़ यहाँ पर माइनस पॉइंट है कंपनी की तरफ से, यहाँ पर इन्हें बैक कवर और यहाँ पर स्क्रीन प्रोटेक्शन देना चाहिए था। और साथ ही यहाँ पर जैसे कि आपको पता है सैमसंग की तरफ से यहाँ पर कोई भी Phone में हेडफोन्स नहीं आती हैं, वो आपको खुद ही खरीदनी पड़ेंगी। और अगर आप चाहते हैं तो मैंने कुछ हेडफोन्स के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं।
साथ ही बात करें यहाँ पर सॉफ्टवेयर की, तो यहाँ पर आपको सैमसंग की तरफ से यहाँ पर इसका वन you आई थ्री पॉइंट वन मिल जाता है, जो कि एंड्रॉयड अलेवन के बेस पर काम करता है। साथ ही यहाँ पर आपको नॉक्स की सिक्योरिटी मिल जाती है, जहाँ पर आपको अपने फोल्डर्स वगैरह भी यूज कर सकते हैं सिक्योरिटी के तौर पे। और यहाँ पर आपको लेटेस्ट अपडेट पैच का मिल जाता है। और साथ ही यहाँ पर इसको बैटरी जो मिल जाती है आपको पैंतालीस एम एच की बैटरी मिल जाती है। साथ ही बात करें हम यहाँ पर रैम की, तो यहाँ पर आपको एट जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी रोम मिल जाती है। और यहाँ पर आपको चार जी बी वर्चुअल मेमोरी जो कि रैम है वो मिल जाती है आपको, जिसे आप यूज कर सकते हैं। और साथ ही आपके जब ज़्यादा यूज होती है तो उसको भी क्लीन भी कर सकते हैं यहाँ पर, और काफ़ी जल्दी बूस्ट करता है इसे, आपके रैम को फ्री कर देता है। तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, बाकी फ़ोनों में भी आपको मिल जाता है। और साथ ही यहाँ पर आप बात करें हम इसके सॉफ्टवेयर अपडेट की, तो यहाँ पर आपको थ्री ईयर का ओ एस अपग्रेड मिल जाता है, जो कि सैमसंग की तरफ से आता है, जहाँ पर आपको नए नए फीचर्स मिल जाते हैं, जहाँ की आने वाले भी आपको जो अपडेट्स हैं अलेवन के बाद वो भी मिल सकेंगे, जो कि यहाँ पर कंपनी तरफ से बोला गया है। और अभी का जो लास्ट अपडेट्स है वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा, जो कि यहाँ पर हाल ही में आया था। साथ ही बात करें इसके बायोमेट्रिक सिक्योरिटी की, तो यहाँ पर आपको फेस लॉक और फिंगरप्रिंट लॉक दोनों मिल जाते हैं। तो यहाँ पर मैं फिंगरप्रिंट लॉक की बात करूँ तो यहाँ पर काफ़ी स्मूथली वर्क करता है, मुझे ऐसी कोई दिक्कत नहीं लगी और काफ़ी अच्छे से ये वर्क करता है। बात करें इसके अब हम फेस लॉक की, तो फेस लॉक भी यहाँ पर बहुत ही जल्दी खुल जाता है, जो कि यहाँ पर बहुत ही फास्ट काम कर रहा है। तो ये बहुत ही अच्छे से काम कर रहा है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है और हम किसी भी एंगल में इसे अनलॉक कर सकते हैं, जो कि यहाँ पर अच्छे से काम करता है। साथ ही बात करें इसके इंटरनेट कनेक्शन की, जो कि मैंने बताया आपको 5G कैसे काम करता है, तो यहाँ पर जो कि आपको मोबाइल नेटवर्क के ऑप्शन में मिल जाएगा। जब भी आप यहाँ पर 5G नेटवर्क आएगा या 5G सिम डालेंगे तो उसके बाद इस तरह से आपको शो करेगा और इसके बाद आप 5G नेटवर्क यूज कर पाएंगे। तो इस तरह से यहाँ पर ये दिखाएगा डुअल 5G सपोर्ट करता है ये। और उसके बाद हम बात करें यहाँ पर ऐप्स की, यहाँ पर बहुत सारे ऐप्स मिल जाते हैं, जो कि यहाँ पर बहुत से नहीं होने चाहिए थे, आप जो नहीं चाहते हैं उसे रिमूव भी कर सकते हैं।
अक्सर ये मोबाइल में जब भी नया मोबाइल आता है उनमें मिल ही जाते हैं, तो जो आपको नहीं चाहिए वो अपने अनुसार यहाँ पर हटा सकते हैं। बात करें यहाँ पर सैमसंग ऐप्स की, तो यहाँ पर आपको सैमसंग पे का भी ऑप्शन मिल जाता है जो अभी तक नहीं मिलता था। यहाँ से आप सैमसंग पे भी कर सकते हैं, जो कि आपको इस तरह से मिल जाएगा, जिसको आप अलाउ वगैरह करके अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड हम बात कर लेते हैं इसके रियर कैमरे की। तो रियर कैमरे की बात करूँ तो यहाँ से पीछे से आपको यूनिक सा लुक मिल जाता है देखने के लिए। और इसके कैमरे की बात करें तो यहाँ पर जो फर्स्ट camera आपको मिल जाता है अल्ट्रा वाइड camera मिल जाता है जो ट्वेल्व मेगा पिक्सल के साथ आता है। साथ ही सेकंड कैमरे की बात करें जो मेन camera है वो चौंसठ मेगा पिक्सल का आपको मिल जाता है। साथ ही थर्ड कैमरे की बात करें तो यहाँ डेप्थ camera है जो फाइव मेगा पिक्सल और फोर्थ जो माइक्रो camera आपको फाइव मेगा पिक्सल का मिल जाता है। और साथ ही ये एलईडी फ्लैश के साथ आता है। इसके ओवरलुक की बात करें तो यहाँ पर काफ़ी आपको इस तरह से लुक देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि काफ़ी प्रीमियम सा फील होता है। और ये काफ़ी स्लिम डिज़ाइन के साथ आता है, जो कि सैमसंग की तरफ से आने वाला फर्स्ट Phone मान सकते हैं इस सीरीज का, जो कि यहाँ पर काफ़ी अच्छा देखने में लग रहा है। तो ये जो camera सेटअप आप देख रहे हैं काफ़ी बेटर है। और यहाँ पर इसके फ्रंट कैमरे की बात करूँ तो यहाँ पर थर्टी टू मेगा पिक्सल का आपको सेल्फी camera मिल जाता है, जो कि यहाँ पर इस तरह से दिखता है। तो चलिए हम यहाँ पर कुछ वीडियोज और फोटो चेक कर लेते हैं इसके किस तरह से आने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं जो कि बात बताऊँ आपको, जो कि यहाँ पर जो camera है तो इसका काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छी क्लियरिटी देता है। तो यहाँ पर मैं एक फ़ोटो क्लिक कर लेता हूँ और जल्दी से इस तरह पे देखेंगे तो आप यहाँ पर इस तरह से इसका जो फोटोज़ है क्वालिटी आपको देखने के लिए मिल जाएगी। साथ ही फ्रेंड यहाँ पर मैं बात करूँ और यहाँ पर फंक्शन की, तो यहाँ पर जैसे वीडियो की बात करूँ तो यहाँ पर वीडियो कुछ आपको इस तरह से रिकॉर्डिंग देखने के लिए मिल जाएगी। काफ़ी क्लियर वीडियो क्वालिटी रिकॉर्ड होती है इसमें। और यहाँ पर हम बाकी चीज़ें चेक कर लेते हैं यहाँ पर, जो कि यहाँ पर बहुत सारे मोड दिए गए हैं। तो यहाँ पर हम जल्दी से एक माइक्रो यहाँ पर शॉट ले लेते हैं, जिसमें हमें पता लगेगा कि इसकी माइक्रो क्वालिटी क्या है, जहाँ पर हम काफ़ी गहराई से पिक्चर को क्लिक कर सकते हैं और यहाँ पर क्वालिटी क्या होगी वो इस तरह से आप देख सकते हैं। एक्चुअली इसकी जो फ़ोटो क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी बेटर है, आपके यहाँ पर पैसे ख़राब नहीं जाएंगे। और जल्दी से हम एक स्लो मोशन वीडियो भी चेक कर लेते हैं यहाँ पर, जो कि इस तरह से आपको दिख जाएगा। तो ये काफ़ी super fast slow motion video record करने में काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। और साथ ही हम इसके बाकी चीज़ें भी चेक कर लेते हैं। यहाँ पर अगर एक सिंगल टेक का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि आप इस तरह से देखेंगे, इसमें आप फ़ोटो वीडियो एक साथ ले सकते हैं, थोड़ा सा टाइम लेता है लेकिन ये प्रॉपर वर्क करता है। और यहाँ पर आपको किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत देखने के लिए नहीं मिलती है। तो यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करने के बाद आपको इस तरह से देखने के लिए मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड अब हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर कुछ आपको वीडियोज और फोटोज क्वालिटी यहाँ पर दिख जाएंगी। यहाँ पर तीन से दस सेकंड का वीडियो भी साथ में ये रिकॉर्ड कर लेता है। और यहाँ पर आप कोई भी एक पिक्चर अपनी परफेक्ट क्लिक करके यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब फन मोड चेक कर लेते हैं फ्रेंड। इसका जो फन मोड है यहाँ पर अलग-अलग तरह से मिल जाता है। तो यहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे यूनिक फन मोड दिए गए हैं, जैसे कि आप इस तरह से देख रहे हैं। तो यहाँ पर मोड के हिसाब से आप चेक भी कर सकते हैं, चेंज करके आप क्लिक कर सकते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर एक फ़ोटो क्लिक करना चाहूँगा, जो कि यहाँ पर इस तरह से दिख जाएगी। तो यहाँ बैक सेल्फी दोनों काम करते हैं, तो इस पर मैं क्लिक करके देख लेता हूँ, जो कि आपको इस तरह से दिखाई दे जाएगा।
तो फिर अब हम बात कर लेते हैं इसके बाकी फीचर्स की। तो यहाँ पर ऐसे बहुत सारे मोड हैं। तो यहाँ पर मैं कुछ अगले यहाँ पर वीडियो फोटो दोनों आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर कुछ फोटोज़ मैं क्लिक कर लेता हूँ जो कि आपको अगली तरफ देखने मिल जाएगी। तो इसका जो फ्रंट camera है वो आपको इस तरह से देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छे से वर्क करता है, जो कि यहाँ पर सेल्फी क्वालिटी काफ़ी अच्छी देता है। तो यहाँ पर मैं कुछ सेल्फी क्लिक कर रहा हूँ, वो आप मुझे बताइएगा यहाँ पर आपको सेल्फी कैसी लगी। तो यहाँ पर मैंने कुछ सेल्फी फ़ोटो शेयर किए हैं और कुछ बैक फ़ोटो भी यहाँ पर मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। तो इनकी क्वालिटी क्या है आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये Phone आपको कैसा लगा यहाँ पर कैमरे के मामले में, ये चीज़ भी बताइएगा। यहाँ पर मैंने कुछ जूम फ़ोटोज़ भी क्लिक किए हैं जो कि आपको ये दिख जाएगा इस तरह से। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छे से फ़ोटो क्लिक करता है, जो कि यहाँ पर काफ़ी अच्छी चीज़ है। साथ ही हम इसके बात करें वीडियो रिकॉर्डिंग की, यहाँ पर आपको वीडियो रिकॉर्डिंग किस तरह से काम करती है। और यहाँ पर स्टेबलाइजेशन की बात करें तो यहाँ पर फुल एच डी थर्टी पर यह आपको स्टेबलाइजेशन का ऑप्शन काम करता है। अगर आप अल्ट्रा एच डी पर करते हैं तो स्टेबलाइजेशन का ऑप्शन यहाँ पर काम नहीं करेगा, जो कि ओ I S है, ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन का जो ऑप्शन है वो यहाँ पर काम नहीं करता है। यहाँ पर ये आप फुल एच डी के साथ ही यहाँ पर वर्क करता है। तो यहाँ पर हम कुछ चीज़ें वीडियो वगैरह रिकॉर्ड करेंगे तो यहाँ पर कुछ आपको इस तरह से मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको अलग अलग से मोड मिल जाते हैं, फुल स्क्रीन कर सकते हैं आप अपने हिसाब से जो चाहें उसे सेट कर सकते हैं।
साथ ही फ्रेंड मैं अगर इसके बैक की बात करूँ, यहाँ पर इसका जो बैक है वो पॉलीकार्बोनेट के साथ मिल जाता है और ये जो कलर है वो ऑसम ब्लैक है, वैसे ये मैट ब्लैक जैसा लगता है। और इसके आपको दो वेरिएंट और मिल जाते हैं जो कि यहाँ पर आठ एक सौ अट्ठाईस में आते हैं और वो कलर्स हैं। यहाँ पर आपको एक कलर और मिल जाता है, ऑसम वाइट और ऑसम वायलेट। तो ये तीन कलर आते हैं इसमें और वो आपको मिल जाएंगे।